दोस्तों, अगर आप jio, vi, bsnl या फिर airtel किसी भी sim card को यूज़ करते हो और अगर आप, आप उनमें से किसी और कंपनी में, किसी और ऑपरेटर में port करवाना चाहते हैं अपने नंबर को, अपने sim card को, तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आप ये कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप vi या फिर airtel यूज़ करते हैं तो उसमें क्या होता था कि जब आपके पास एसएमएस के बेनिफिट वाला प्लान रहे तो ही आप port का मैसेज कर सकते थे। अगर आपके पास फ्री एसएमएस के बेनिफिट वाला प्लान नहीं है तो आप मैसेज नहीं कर सकते थे, जिसके कारण आपको महंगा रिचार्ज करवाना पड़ता था। लेकिन jio की कंप्लेंट के बाद airtel और वोडाफोन आइडिया ने दोनों ने ये अपना रूल हटा दिया है। लेकिन jio ने ट्राई में वोडाफोन आइडिया और airtel के खिलाफ कंप्लेंट की थी, जिसके बाद vi और airtel ने ये रूल हटा दिया है। तो अगर आपके पास फ्री एसएमएस के बेनिफिट वाला रिचार्ज नहीं है फिर भी आप port का मैसेज कर सकेंगे। port मैसेज करने के लिए आपके पास मिनिमम तीन या चार रुपये का बैलेंस होना चाहिए। तो चलिए अब हम जानते हैं कि आपको कैसे port करना है, उसकी process जानते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने जिस नंबर को अदर ऑपरेटर में port करवाना है, चाहे वो jio हो, vi हो, bsnl हो या फिर airtel हो, उस नंबर पर आपको मैसेज बॉक्स ओपन कर लेना है। तो आपको जिस नंबर पर मैसेज करना है वो आप नोट कर लीजिए, वन नाइन डबल ज़ीरो। आपको वन नाइन डबल ज़ीरो इस नंबर पर मैसेज करना है और आपको क्या लिखना है, क्या टाइप करना है, आपको कैपिटल में लिखना है पी ओ आर टी और एक स्पेस दे देना है। और उसके बाद आप अपना वो वाला mobile number एंटर कर देंगे जो कि आप अदर ऑपरेटर पे port करवाना चाहते हैं। mobile number टाइप करने के बाद अगर आप दो सिम यूज़ करते हैं एक ही mobile number पर, तो यहाँ पर से आप वो सिम सिलेक्ट कर लेंगे जिसमें से आप port करवाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर से airtel सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर से आपको मैसेज सेंड कर देना है। तो कुछ इस तरह आपका मैसेज जो है वो सेंड हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं रिसीव्ड भी हो चुका है। उसके बाद आपको थोड़े देर का वेट करना है, उसके बाद आपको एक मैसेज मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं airtel वालों की तरफ से मुझे एक मैसेज मिल चुका है वन नाइन ज़ीरो वन के ऊपर से। तो इसको आप ओपन कर लेंगे। तो आपके पास जो मैसेज आया होगा उसमें लिखा होगा the UPC for your mobile number is, और उसके बाद आपका यूपीसी कोड जो है वो आपको दिया गया होगा। तो इसी कोड की मदद से आपको अपना mobile number port करवाना है। दोस्तों एक बात ध्यान रखें, यहाँ पर आपको इस यूपीसी कोड की वैलिडिटी डेट भी बताई होगी। इस डेट से पहले आपको रिक्वेस्ट कर देनी है port की। अगर आप इसके बात करेंगे तो ये कोड बदल चुका होगा, उसके बाद आपको नया मंगवाना होगा। तो ये कोड मिल जाने के बाद आपको आपके करंट ऑपरेटर यानी कि करंटली आप जिसका सिम यूज़ करते हैं, अगर आप airtel का करते हैं तो airtel, अगर vi का करते हैं तो vi की ऑफिस पर आपको जाना है। वहां पर जाकर आपको ये कोड वहां पर देना है और साथ ही साथ आपको अपना आधार कार्ड भी साथ ले जाना है। तो वहां पर आपके आधार कार्ड के ऊपर से वो आपका वेरिफिकेशन करेंगे, आपका एक फ़ोटो लेंगे और ये कोड आपके पास से लेंगे और उसके बाद तकरीबन तीन से चार दिन के अंदर ही आपका जो sim card है वो आप जिस ऑपरेटर में जाना चाहते हैं उसमें port हो जाएगा। अगर आपके नज़दीक में टेलीकॉम ऑपरेटर की ऑफिस नहीं है तो आप किसी भी ऐसी शॉप पर जाकर कि जहां पर कोई रिचार्ज करता हो उस जगह जाकर आप अपना कोड देकर वहां पर से भी port करवा सकते हैं। लेकिन हो सकता है कि वहां पर से आपके पास कोई चार्जेस ले बीस या तीस रुपये वगैरह। अगर आप टेलीकॉम ऑपरेटर की ऑफिस पर जाएंगे तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपका जो पोर्टिंग है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको सिर्फ वही पैसे देने होंगे जो कि आपके फर्स्ट रिचार्ज के लगेंगे, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं देना है। पोर्टिंग रिक्वेस्ट देने के बाद आपने जो भी अल्टरनेटिव नंबर दिया होगा उसके ऊपर एक टेली वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो कोड आपको संभाल कर रखना है। जैसे ही आपका sim card port हो जाता है उसके बाद आपको five nine zero five nine इस नंबर पर कॉल करना है और वहां पर आपको आपका टेली वेरिफिकेशन कोड देना है। और अगर आपके बारे में वो अगर आपकी कुछ डिटेल्स पूछते हैं, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस वगैरह, तो आपने जो भी प्रूफ दिया था, आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह, उसके हिसाब से ही आपको वो डिटेल देनी है। उसके बाद आपका जो sim card है वो एक्टिवेट हो जाएगा।